जलसमर्थन जुटाने ज्जो आज राजनाथ सिंग्जी जो है वो यहां आ रहे हैं कैंद्रेमंत्री आजनाथ सिंग आर रहे हैं क्या कुछ लगता है कि उनके आने से किस तरीके का जो फर्क वो कढ़ेगा लाम के और इस बार पार्ति जन्ता पार्टी के जो प्रत्यासी हैं डाक्टर मैश सर्मा जी कम से कम दस लाग वोटों से जीतेंगे तो आज इनके आने से क्या कुछ फाइदा होने वाला है बिल्कुल बहुत बड़ा फाइदा होने वाला माननी राजना जी के बहुत लोगफ्री नेता है और जो वो अपील करेंगे यहां के ठाकरों की जो चौरासी जो है वो पूरी तरह से भाजपा के पच्छ में है और उससे और जादा प्रभाब पड़े टे लिए कि राजपूर्य समाज से नाराज है और इस बाध्टर मेस शरमायादU लाग मतों से विजाई होंगे इस साथी छेस से हाला कि राजेंद्र सौलंकी कहते हैं कि हम डॉक्टर महेंद्र शर्मा के एहंकार के खिलाफ लड़ रहे क्याना चाहिए कुछ नहीं है यह सब एक जैसा भाई सापने बताया है कि सब्सक्राइब गंड़ा है और यह कुछ भी नहीं है किसी भी उसमें नहीं है कहीं पर भी नहीं आने वाले अब की बार 400 पार खोड़ रोकने सकता क्योंकि उनकी जो प्रयास है जो समाज के साथ जो किया है ऐसा शायदी कोई मंत्री नास्तर किया हो इसलिए हम चाहते हैं मोदी जी आए दुबार आए और मैस जी बहुत अच्छे वोटों जीते हैं कम से कम 10 लाग वोटों से आपका नाम क्या है कहां से आये हैं क्या कुछ लग इखटा हुए ने देखकर क्या लगा मेरा नाम मैस सर्मा भारते जिनता पार्टे साथ दक्षू मुर्तमान में ग्रेट अन्वड़ा से और इस्तिती बहुत अच्छी है दॉक्टर मैस सर्मा भा अब कल ही मायावती भी आई है लोग बुझते कौन है मायावती कोई नहीं है उनका एक कंडिडेट नहीं जीतने ना पूरत प्रदम और अखलेश यादा अखलेश यादा पार तो तुम्हें पता खुंडा कर निकला हो कुछ है नहीं खतम कहानी खतम विपक्ष कह रहा है कि दॉक्टर महिस सर्मा भारत की लगा तीश्री या पहली दूसरी तीश्री विजह में से होगी दस लाख से जीतने हैं अब देखती क्या पुछा है कमेंट सेक्टर में लिखते रहे हैं